अलो दोस्तो आज हम लोग इस वीडियो लेक्चर में डिटेंशन टाइम और उसके वैलूस के बारे में इंफर्मेशन देखने वाले हैं प्रीविएस यहर जही का एक्जाम होगा या फिर एक्जाम होगा इस वे भी इसके उपर कुश्छन पूछा जा चुका है वाटर ट्रिटमेंट प्लांट के उपर जब भी वाटर पहुचता है उसमें सबसे पहले स्क्रीनिंग होता है बाद में एरेशन होता है बाद में सेडिमेंटेशन होता है sedimentation में plane sedimentation coagulation, flocculation, secondary sedimentation ऐसे सारी process होती है है अभी जितना देर प्रोसेस में water जितना देर रहता है उसको कहता है हम लोग detention time या फिर आप कह सकता है inlet to outlet water travel करने में जितना time लेता है उसे हम लोग कहता है detention time अब यह detention time की जो values है यह आपके exams में repeatedly बहुत बार पूचे गए इसके लिए हम लोग इस वीडियो में हम लोग यह सब की सब values देखने वाले आने वाले upcoming जो exams है उसमें भी इसके values पूचा जा सकता है तो देखिएगा सबसे पहले है plain sedimentation या फिर हम लोग उससे कहता है primary sedimentation या फिर आप उससे कह सकते है pre settling basin इसका detention time कितना होता है तो वह 4 to 8 hours इतना detention time primary sedimentation tank का होता है बाद में हम लोग जैसे कि sedimentation मतलब क्या तो water के अंदर raw water के अंदर जो impurities है जब primary sedimentation या फिर plain sedimentation tank के अंदर enter करती है तो by the action of gravity water के अंदर के impurities है वो settle down होती है क्योंकि water का speed जो है वो कम होता है मतलब horizontal flow velocity वो कम हो जाती है और particle की settling velocity बढ़ती है इसके वज़े से particle by the action of gravity पानी के अंदर settle down होती है तो उसके लिए detention time कितना है 4 to 8 hours कितना detention time है second process है coagulation added sedimentation coagulation added sedimentation के लिए पूरा detention time क्या है तो 2 to 4 hours पूरी process के लिए 2 to 4 hours इतना detention time है coagulation या फिर हम लोग कहते है जिसमें सबसे पहले coagulation मतलब क्या कि जैसे की हम लोग कहते है fast mixing या फिर addition of chemicals उसमें करते है coagulation में chemical जो यूज़ किया जाता है coagulant जो यूज़ किया जाता है उसको हम लोग जो mostly उसकरते है alum, aluminium sulfate, aluminium sulfate या फिर alum जो है as a coagulant करके हम लोग यूज़ करते है और उस coagulant को raw water में fastly mix करते है rapidly mix करते है इस complete process के लिए time कितना लगता है तो 30 to 60 seconds इतना time लगता है coagulation process के लिए, इतना detention time है coagulation का, coagulation होने के बाद में हम लोग करते है flocculation, तो flocculation में हम लोग जो flocculation chamber है, उसमें उसका aim रहता है large और dense flocks को form करना, तो एक chamber है जिसमें एक fan जए वो slow speed पर रहेगा, दूसरा fan जए वो फास्ट मूह करता होगा, उसके वज़े से large और dense flocks form होते है तो flocculation या फिर slow mixing का जो time है, वो रहता है 10-20 minutes, 10-20 minutes या फिर 30 minutes तक flocculation process चलता है, आप ऐसा कह सकते है, detention time है, बाद में secondary sedimentation tanks, जो भी large और dense flocks form होते है, flocculation tank में, वो जाकि settle down होते है, secondary sedimentation tank के अंदर, उसका detention time जो है, 2-4 hours इतना है, तो यह सारे detention time आपको, आपको जरूर आप कोई information जो है, helpful रहने वाली है, आने वाले exams में, प्रॉपलर mixer unit जो है, उसका भी detention time पुचा जा सकता है, 10 seconds इतका प्रॉपलर mixer unit का detention time रहता है, साथे में अभी हम लोग जैसे की tube settler's use करते है, tube settler's जिसमें coagulation, flocculation, इस सारी process होते है, तो tube settler का detention time 10 minutes से भी कम रहता है, जो सार ECS, IBPS exam conduct करती है, बहुत सारी values रहते है, formulas रहते है, theory पूचे जाती है, कुछ ऐसी theory है, जो repeatedly पूचे जाती है, इसके बार में हम सब अपने YouTube video lecture के series में discuss करने वाले है, तो देखते हैं, और नए points लाएंगे, और नए कुछ important points हम लोग discuss करेगे अगले वीडियो में, thank you दोस्त bye bye